नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि रूस के लिए Black Sea इतना इंपॉर्टेंट क्यों हो गया, क्योंकि अभी आप जैसे रूस की रणनीति को देखेंगे तो वो Ukraine के ओडिशा एक क्षेत्र है, ओडिशा एक क्षेत्र है, वहां पर कब्जा करने के लिए बहुत ज्यादा जद्दोजहद कर रहा है। तो हम जानेंगे कि Black Sea इतना इंपॉर्टेंट क्यों है रूस के लिए, और कहीं ना कहीं जो रूस है वहां के रूस के सरकारी टीवी के द्वारा यह कहा गया है कि वि-, तीसरा विश्व युद्ध शुरू हो चुका है, ऐसी घोषणा रूस के सरकारी टीवी ने की है। इन तमाम बातों को हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। पीडीएफ के लिए आप लोगों को बता दूं कि पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए हाल ही में क्या है कि जो Black Sea है वहां पर रूसी एक warship खड़ी थी, यानी बहुत बढ़िया कह सकते हैं एक प्राइड थी Russia के लिए, यानी प्राइड मतलब गौरव था Russia के लिए, जैसे आईएनएस विक्रांत भारत के लिए, ऐसी एक प्रमुख युद्धपोत यानी warship जिसका नाम Moskva था वो डूब गई। अब वो डूब कैसे गई? कहा जा रहा है कि Ukraine ने एक मिसाइल, नेपच्यून मिसाइल जो है वो इस सबमरीन के, ये जो warship है इसके ऊपर दाग दी, जिसके ऊपर 500 क्रू मेंबर थे, और इसके ऊपर दाबने के, दागने के कारण ये डूब गई। उधर रूस का कहना है कि नहीं नहीं, ये Ukraine ने थोड़ा ना डुबोई है, ये तो हमारे ही यहाँ पर आग लग गई थी जिसके कारण डूब गई। क्या जो भी थी, जो भी ये बातें बोल रहे हैं, नुकसान तो Ukraine, रूस का हुआ और जिससे काफी ज्यादा बड़ा झटका लगा है रूस को। इस पर इस करके यहाँ पर ये देखो आपको मैं दिखाता हूं कि Russia की जो नेवी, जो प्राइड है Moskva, जिसको क्या कहा जा रहा है कि Ukraine ने क्लेम किया है कि हमने नेपच्यून मिसाइल के द्वारा इसको डुबो दिया है, ये रही वो। अब यहाँ पर रूस कह रहा है कि नहीं नहीं भाई, हमारी ही गलती के कारण ये डूब गई है। यहाँ पर, यहाँ ये देखेंगे ना, ये Black Sea है, Black Sea में यहाँ पर ये warship खड़ी थी, ये ओडिशा है, यहाँ पर रूस जो है वो कब्जा करना चाहता है और यहीं से मिसाइल दागी गई थी Ukraine के द्वारा। अब बात करें, ये देखिए ये Moskva हो गया। अब देखिए 2014 के बाद रूस, रूस ने कब्जा कर लिया था क्रीमिया पे, जो पहले Ukraine का हुआ करता था। तो Ukraine को लगा क्यों ना हमें अपनी जो निरस्त्रीकरण, मतलब कि इन्होंने हथियार को त्यागना शुरू कर दिया था बहुत टाइम पहले, फिर उनको लगा कि नहीं हमें हथियार जो बनाने चाहिए उनका परीक्षण करना चाहिए, और 2014 से इस नेपच्यून मिसाइल के ऊपर काम करना शुरू कर दिया गया था। 2021 में इस मिसाइल को, यानी कहें कि ये जो नेपच्यून मिसाइल है इसको मिलिट्री को सौंप दिया गया था। और इसकी खासियत ये कि देखिए 300 किलोमीटर, कोई इतनी हाईटेक चीज नहीं है यहाँ पर, इस ये 300 ही किलोमीटर की रेंज है इसकी। और इस मिसाइल ने आ, द्वारा हजार चार सौ नब्बे टन जो एक warship था Moskva, उसको अपना निशाना बनाया है, जिसके ऊपर 500 क्रू मेंबर थे। और एक चीज यहाँ पर आती है निकल कर सामने, क्या रडार को, रडार के सामने ये नहीं आई? रे-, रडार ने क्या इसको पकड़ा नहीं? देखिए इसकी खासियत ये है कि यहाँ पर ये लैंड हो गया, लैंड से सिर्फ और सिर्फ 15 से 20 फुट या फिर दस से पन-, 10 से 15 फुट तक ही ऊंचाई पे ही उड़ती है। और जो रडार है वो काफी ऊंचाई पे काम करता है। इन्होंने तो भैया एक तरीके से हो गया कि आप पढ़ते रह गए रॉकेट साइंस, हमने तो एबीसीडी बना के आपको ठोक दिया, ये वाली बात होगी यहाँ पे। तो इन्होंने ये चीज टेक्निक जो है वो अपना डाली और इसके कारण रूस को बहुत बड़ा झटका लगा है। उधर रूस कह रहा है कि नहीं ये तो हमारी गलती के कारण हुआ है। खैर जो भी है, अल्टीमेट नुकसान रूस का हुआ है। अब वहां पर बात करें कि Black Sea रूस के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों हो जाता है। अगर आप इस Black Sea की लोकेशन देखें तो बहुत स्ट्रेटेजिक लोकेशन है इसकी रूस के लिए। तो अगर आप देखें तो रूस के ये जो Black Sea आपको यहाँ पर दिखाई पड़ता है, यहाँ ओजोव सी यहाँ पर आपको पता है, यहाँ पर मरमरा सी है, और ये जो मरमरा सी है यहाँ पर बोस्फोरस, बोस्फोरस स्ट्रेट आ जाती है, और यहाँ पर एजियन सी आ जाता है। एजियन सी के यहाँ पर आपको देखेंगे डार्डेनेलस स्ट्रेट आ जाती है। खैर अगले मैप में मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये होगी आपके सामने Black Sea. Black Sea के अगर आप ऊपर चलते हैं ना नॉर्थ और नॉर्थ क्या कह रहे हैं कि उत्तर पश्चिम नॉर्थ वेस्ट में अगर बात करें तो Ukraine आ जाता है। इसके ईस्ट में बात करें, इसके ईस्ट में बात करें तो यहां पर Russia और जॉर्जिया आ जाते हैं, जॉर्जिया यहां पर आ जाता है। और इसके वेस्ट में बात करें तो इसके वेस्ट में बात करें तो बुल्गारिया और रोमानिया आ जाता है, और इसके साउथ में बात करें तो टर्की आ जाता है। तो ये लोकेशन हो जाती है हमारे सामने Black Sea की। यहां पर आप बात देखेंगे ना तो ये देखिए, ये जॉर्जिया हो गया, यहाँ Russia हो गया, ये Black Sea हो गया, यहाँ सी ऑफ अजोव हो गया। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। ये ओडेशा क्षेत्र हो गया, Ukraine का काफी बड़ा क्षेत्र यही है, सबसे बड़ा क्षेत्र Ukraine का यही है ओडेशा। और इधर इस साइड अगर आप चलते हैं, यहाँ पर अगर आप देखें तो रोमानिया हो गया, बुल्गारिया हो गया यहाँ पर, और इस साइड यहाँ पर टर्की हो गया, और ये सी ऑफ मरमरा है, यहाँ पर आ जाती है Bosphorus, sea of Aegean Sea है, डार्डेनस स्टेट यहाँ पर आ जाती है, और यहाँ से निकलकर, यहाँ से निकलकर मेरिडियन यानी भूमध्य सागर में पहुंचा जा सकता है। तो बहुत ज्यादा स्ट्रेटेजिक लोकेशन है Russia के लिए। अब बात करें इसका इंपॉर्टेंट क्यों है, देखिए जो Russia है वो अपना प्रभुत्व इस क्षेत्र के ऊपर इसलिए जताना जा रहा है क्योंकि एक तो उसको अपनी पावर बढ़ाने में मौका मिलेगा अगर उन्होंने Black Sea के ऊपर पूर्ण रूप से अधिकार कर लिया। साथ ही साथ यहां से निकलकर अगर आप मैप देखेंगे तो यहां से Russia निकलकर बाकी के देशों के साथ व्यापार कर पाता है बड़ी आसानी से। यूरोप के देशों के साथ, जो सदर्न यूरोप है उनके साथ जो वो बहुत आसानी से यहाँ पर बिजनेस कर पाता है, इकोनॉमिक फायदा होता है।
इसलिए एक तरीके से ये चाह रहा है। काफी ज्यादा टसल हमें यहाँ पर देखने को मिलती भी है। और Black Sea Fleet भी एक यहाँ पर आपके सामने निकल के आएगा कि देखिए 2014 में क्रीमिया का जब संकट आया था, यानी कि 2014 में जो रूस ने क्रीमिया को अपने अधिकार में ले लिया था, पूर्ण नियंत्रण हासिल कर लिया था, और एक तरीके से यहाँ पर जो रूस है तब से ही काला सागर पर अपना अधिकार जताने के लिए नौ सैनिक बड़े पैमाने पर युद्धपोत वहां पर तैनात करे बैठा है। ये काला सागर बेड़ा क्या है? देखिए काला सागर बेड़ा यानी Black Sea Fleet क्या है कि एक बहुत लंबा इतिहास रहा है। कहा जा रहा है कि इसकी स्थापना 1783 में हुई थी और इसमें इसमें क्या आता है, इसमें काला सागर आता है, ओजोव सी आता है, पूर्वी भूमध्य सागर आता है, यानी ईस्टर्न मेडि, मेडिटेरियन सी आ जाता है। इसमें क्या है कि रूसी सेना, रूसी नौसेना के युद्धपोत शामिल है तथा इसका मुख्यालय क्रीमिया प्रायद्वीप प्रमुख बंदरगाह सेवेस्तोपोल, सेवेस्तोपोल में है। तो ये हो जाता है हमारे सामने Black Sea Fleet. अब ये जो काला सागर में रूस के हित क्या क्या हैं, देखिए मौजूदा आक्रमण के दौरान अगर आप देखें ना, काला सागर का वर्चस्व स्थापित करना ही रूस का सबसे बड़ा ऑब्जेक्टिव यहाँ पर नजर आ रहा है। ये है रूस जो है वो मारियोपोल के ऊपर कहीं ना कहीं कब्जा करना चाह रहा है। अगर आप मारियोपोल को देखें तो ये आपके सामने यहाँ पर नजर आएगा। ये डोनेट्स्क हो गया, डोनेट्स्क के लगभग ईस्ट या फिर कहेंगे लगभग साउथ के साइड में जो है वो ईस्ट साउथ की साइड में जो यहाँ पर हमारे सामने क्या पड़ जाता है, मारियोपोल पड़ जाता है। तो इसके ऊपर मारियोपोल, मारियोपोल पड़ जाता है। तो इसके ऊपर कहीं ना कहीं रूस जो है वो कब्जा करना चाह रहा है। आ, इसके ऊपर कब्जा करके यहाँ अगर आप देखें ना, रूस Ukraine की अगर आप स्थिति देखें तो ये क्षेत्र जो है, ये वाला जो क्षेत्र है वो ऑलरेडी रूस के कब्जे में है। ये डोनेट्स्क के ऊपर यहाँ पर आप प्रो रशियन आप देखेंगे, ऑब्वियसली इनके ऊपर अधिकार हो चुका है। यहाँ पर इधर जो है वो सेना चढ़ाई कर रही है। यहाँ पर जो है ओडिशा राज्य, ओडिशा राज्य क्या है, ओडिशा क्षेत्र है, वो इसको काटना चाह रहा है। अगर वो इसको काट पाया तो एक तरीके से वो Ukraine को लैंडलॉक कंट्री बना देगा, अगर Russia अपने मकसद के अंदर कामयाब हो जाता है। अब इसके बाद देखिए ओडिशा पर कब्जा, मैंने कहा ना रूस का जो उम्मीद की जा रही है कि क्रीमिया के जो पश्चिम में जो ओडिशा है उसके ऊपर अपने सैनिकों के कारण, सैनिकों के मतलब प्रयास के से ये क्या कर रहा है कि यहाँ पर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है। अगर रूस कर पाया, ओडिशा क्षेत्र को घेर लेते हैं, तो Ukraine अपना पूर्ण रूप से काला सागर तट उपयोग कर ही नहीं पाएगा। यानी आप देखें तो यहाँ पर Black Sea तो ये हो गया, अगर उसने इसके ऊपर कब्जा कर लिया, इसके ऊपर कब्जा कर लिया तो कट गया भाई, बिल्कुल कट गया यहाँ से, तो वो कर ही नहीं पाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देखें तो Ukraine का सबसे बड़ा क्षेत्र ही यही है जो प्रचुर मात्रा में प्राकृतिक संसाधनों के साथ साथ एक महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट ऊर्जा और परिवहन गलियारे के रूप में है। एक राइन मैन ड्यूब नहर जो है वो काला सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है, जो ओडिशा का बंदरगाह Ukraine और बाहरी दुनिया के बीच में महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में कार्य करता है। एक यहाँ से नहर यहाँ से गुजर रही होती है, यहाँ से, तो वो अटलांटिक सागर वो यहीं से जाती है, ओडिशा से जाती है। अगर रूस ने इसके ऊपर कब्जा कर लिया तो एक तरीके से Ukraine का संपर्क कट जाएगा बाकी दुनिया के देशों के साथ, यहाँ पर हो जाता है।
अब रूस की संभावनाएं क्या है? देखिए, जो युद्धपोत, ये जो warship है, जो इसका लॉस हुआ है Ukraine को, साथ ही साथ नुकसान से ये ओडिशा शहर पर एक प्रत्याशित हमले के पर रोक लगने की एक उम्मीद है। और इस घटना का मतलब यह है कि Ukraine पर अब आ, हमला करने के बाद से रूस अब तक दो प्रमुख नौसैनिक संपत्तियों को नुकसान पहुंचा चुका है। इसमें सबसे पहले रूस का एक एलिगेटर क्लास लैंडिंग जहाज सेरागोट सेराटोव आता है और दोनों घटनाओं के चलते रूस द्वारा अब जो Black Sea है अपनी समुद्री स्थिति और क्षमता की समीक्षा करने की संभावना है। यानी कहीं ना कहीं यहाँ ये एक अनुमान लगाया जा रहा है कि अब पुतिन जो है वो कुछ भी कर सकते हैं, उनको जैसे लॉस मिल रहा है, इनके काफी सारे आप देखेंगे जो सैनिक हैं वो भी काफी ज्यादा परेशान हैं, उनको अंदर बढ़ोतरी नहीं मिल रही है। तो जहां पर एक बात सामने निकल के आई थी कि रूस ने कहा था कि हम पांच दिन में नपेट देंगे Ukraine को, लेकिन अब देखिए कितने दिन हो गए, लेकिन Ukraine अभी भी डटा हुआ है। जहां पर एक तरीके से जो जेलेंस्की है, Ukraine के जो प्रेसिडेंट है, उनका कहीं ना कहीं मजाक था कि एक कॉमेडियन है कैसे कर पाएगा। आज दुनिया का नजरिया बदल गया उनके प्रति, वो जिस तरीके से रूस के सामने खड़े हैं, आप देखिए रूस के सामने खड़े हैं जिसके पास कितनी बड़ी सेना है और Ukraine एक छोटा सा देश है, बावजूद इसके वो डट के खड़ा है, सामना कर रहा है। और ये जेलेंस्की जो प्रेसिडेंट है वो अभी भी मतलब एक दुनिया की नजरिया बदल रहा है, उनकी अब तारीफ की जा रही है ऑब्वियसली, क्योंकि जहां पर काफी सारे लोगों ने कहा, लोगों ने क्या, काफी सारे देशों ने साथ देने से मना कर दिया था। ऑब्वियसली उन्होंने हथियार भेजे थे और दूसरी सहायताएं पहुंचाई थी, लेकिन एक जो मैन पावर है वो नहीं पहुंचाई थी, लेकिन बावजूद उसके अभी भी Ukraine डट के खड़ा है। तो ये अनुमान लगाया जा रहा है कि जो Russia के जो प्रेसिडेंट है वो कुछ ना कुछ यहाँ पर अब कर सकते हैं, तो जिसके चलते अब Ukraine में आप देखेंगे तो काफी जगह इमरजेंसी भी लगा दी गई है। उम्मीद करता हूं कि ये आज का टॉपिक आपको ये जो Black Sea है वो समझ में आ गया होगा, तो समझ आया होगा तो इसे लाइक करें ताकि मुझे पता चल जाए कि आपको समझ आ गया है। सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर कर सकते हैं वीडियो को, एज वेल एज चैनल को भी कर सकते हैं। पीडीएफ के लिए ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूं कि एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो वहां से आप इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.